असलाव अलेकूम आज मैं आप लोग साथ न्यू स्टाइल की ब्लैक पेपर चिकन की रेसिपी शियर करूंगी बहुत ही मज़ी की बनती है चलने चलते हैं रेसिपी की तरफ एक करहाई में मैंने हाफ कप ओई लिया है इसके अंदर चार सो पांच लोंगे और दारचीनी की स् चार मेडियम साइस की मैंने प्यास दी है और इस तरह से इसको चौप कर लिया है वो शामिल करेंगे और प्यास को फ्राय कर लिए गोल्डन होने तक फ्राय करना है जब तक प्यास फ्राय हो रही है जब तक हम एक जूसर ब्लैंडर लेंगे और उसके अंदर हाफ कप मैंने और उसके अंदर 8-9 बादाम शामिल करके इसका पेस्ट पना लेंगे प्यास फ्राय हो गई है अब इसके अंदर मैंने हाफ कीजी चिकन शामिल की है चिकन को अच्छी तरह से गोल्डन होने तक फ्राय कर लेंगे बहुती तेस्टी बहुती मज़ी की रेसिपी है आप तो जरूरी इस रेसिपी को ट्राय कीजिएगा और बहुती जल्दी से बन जाने वाली रेसिपी है ये चिकन फ्राय हो गई है अब इसके अंदर मैं टू टेबल स्पून लैसन अद्रक का पेस्ट शामिल करूँगी और इसको मजीद दो से तीन मिनट के लिए फ्राय कर लूँगी अब इसमें टू टेस्पून पिसीवी काली मिट्स शामिल करूँगी वन टेस्पून नमक शामिल करूँगी नमक आप अपनी टेस्ट के असाब से कम जादा कर सकते हैं इसको अची तना से मिक्स कर लेना है अब इसके अंदर दही और बदाम का जो हमने पेस्ट तयार किया था वो शामिल कर देंगे अब इसके अंदर मैं 3-4 हरी मिर्चे काट कर डाल रही हूं आप अपनी टेस्ट के साब से कम जादा कर सकते हैं हरी मिर्चे डालने के बाद इसको हम ढख कर लो फ्रेम पे 10-12 मिनिट के लिए पका लेंगे ताके पानी फुश्क हो जाए और चिकन भी गल जाए दस मिनिट हो गए हैं अब हम चिकन के चेक कर लेंगे ये देखें पानी खुश्क हो गया है और हमारी गरीवी भी बन गई है हाफ टीस्पून मैंने इसके अंदर पिसा वाजीरा शामिल किया है इसको मिक्स कर लेंगे और अगर आपको लगे कि आपका मसाला लग रहा है तो आप उसके अंदर हाफ कब थोड़ा सा पानी शामिल कर सकते हैं और उसके बाद उसको पांच मिनिट के लिए पका लें ये देखें हमारा मसाला तयार है अब इसके अंदर मैं साबुत हरी मिर्चे शामिल कर रही हूँ और थोड़ा सा हरा धनिया शामिल करेंगे और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे हमारी ब्लैक पेपर चिकन तयार है उमीद है आप सबको रेसिपी पसंद आई होगी जरूर इस रेसिपी को ट्राइ कीजिए गा और अपना फीड़बेक जरूर दीजिए गा थैंक्स पर वाचिंग अला हाफिस